हाय दोस्तों, T for चांद में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप flipkart ka order को cancel kaise kar सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं flipkart में order cancel kaise किया जाता है। सबसे पहले आपको अपना flipkart एप्लीकेशन ओपन करना है। तो ये रहा flipkart एप्लीकेशन, इसको हम ओपन कर लेंगे। अब ओपन करने के बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है होम का, उसके बाद कैटेगरी का, उसके बाद नोटिफिकेशन, उसके बाद अकाउंट का ऑप्शन है। तो ये जो अकाउंट वाला ऑप्शन है ना दोस्तों, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप अकाउंट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट में आपको ऑर्डर्स लिखा हुआ है, तो ऑर्डर्स वाले ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे हम ऑर्डर्स में क्लिक करेंगे, ये ऑर्डर्स पूरा डिटेल में खुल जाएगा। अब यहाँ पे जिस ऑर्डर को cancel करना है उसके ऊपर क्लिक कर लीजिएगा। तो मुझे ये वाला order cancel करना है, तो हम ये वाला ऑर्डर के ऊपर हम क्लिक कर लेंगे। जैसे हमने क्लिक किया, यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं ये ऑर्डर हमारा कंफर्म हो गया है और ये ऑर्डर शिप भी हो गया है। अब इसको cancel करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए नीचे एक ऑप्शन है cancel का, तो cancel के ऑप्शन में आपको यहाँ पे क्लिक करिएगा। जैसे आपने cancel में क्लिक किया, अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, पहला है don't cancel और दूसरा है cancel order का। तो ये जो cancel order का ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आपने क्लिक किया, अब यहाँ पे एक रीज़न आपसे पूछेगा कि आप इस प्रोडक्ट को क्यों cancel करना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक आप रीज़न यहाँ पे दे देना है आपको। जैसे आप रीज़न देंगे उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ नीचे कमेंट टाइप करना है, चेंज अनदर एड्रेस। उसके नीचे सबमिट रिक्वेस्ट का ऑप्शन है, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आपने क्लिक किया, यहाँ पे आ गया लिख करके कैंसलेशन कंफर्म। तो इस तरीके से दोस्तों ऑर्डर को cancel कर सकते हैं flipkart एप्लीकेशन में। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।